नमस्कार दोस्तों, चैप्टर टू पे हम लोग पहुँच गए रेन एंड मार्टिन की किताब से हम लोग पढ़ रहे हैं English grammar. अगर आपने पहला लेक्चर नहीं देखा है तो सबसे पहले जाकर पहला लेक्चर देख लीजिए, बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। उसमें हमने बताया आपको कि सेंटेंस क्या होता है और सेंटेंस कितने प्रकार के होते हैं। Grammar को स्टार्ट करने से पहले आपको सेंटेंस का पता होना चाहिए, सेंटेंस क्या होता है। अगर आपको सेंटेंस का पता है तो आप grammar को ईजिली समझ पाएंगे। आपके अंदर वो बेसिक अंडरस्टैंडिंग बनी होगी जिससे आप grammar को समझ सकते हैं। तो पिछले लेक्चर में हमने आपको पढ़ा दिया है sentence and kinds of sentences. ठीक है, सेंटेंस क्या होता है और कितने प्रकार के सेंटेंस होते हैं ये मैंने आपको पिछले लेक्चर में पढ़ा दिया है। अगर आप पिछला लेक्चर नहीं देखेंगे तो हो सकता है कि आपको ये चीज़ समझ में आ जाए subject and predicate, but beneficial ये रहेगा कि आप सबसे पहले फर्स्ट लेक्चर जाकर यानी चैप्टर वन सबसे पहले आप जाकर ज़रूर देखिए, सो that आपकी कनेक्टिविटी चैप्टर टू के साथ में आसानी से बन जाए। इसी के साथ ही अगर आप vocabulary भी पढ़ना चाहते हैं तो हमने vocabulary की एक सीरीज़ भी चला रखी है इसी चैनल पर, जहां पर आप कॉम्प्रिहेंसिव तरीके से vocabulary को जाकर पढ़ सकते हैं। ठीक है, thirty days, thirty days to a more powerful vocabulary से हम लोग vocabulary पढ़ रहे हैं, जहां पर आप बहुत ही शानदार तरीके से vocabulary को पढ़ सकते हैं। तो आज का हमारा चैप्टर है chapter number two, subject and predicate. चलिए हम स्टार्ट करते हैं अपना chapter number two, subject and predicate. Subject and predicate समझने से पहले मैं आपको एक हल्की सी छोटी सी स्टोरी बताता हूँ। ठीक है, एक एग्जाम्पल की मदद से मैं आपको समझाना चाहता हूँ। कोई आदमी है ए, ठीक है, और एक आदमी है बी। ए बी से बात कर रहा है और ए बी को कहता है कि तुम कहाँ गए थे, तुम कहाँ गए थे। बी आंसर देता है कि मैं स्कूल गया था, ठीक है, या मैं कॉलेज गया था, या मैं काम करने के लिए अपनी कंपनी में गया था, अपने ऑर्गेनाइजेशन में गया था। तो ए ने बी से कोई बात कही, ए ने बी से कोई बात कही, ठीक है, तो जो बात को कह रहा है ये, ठीक है, जिसने बात को कहा है ये होता है subject, और जो बात को रिसीव कर रहा है, जिसको आपने बात कही है, वो होता है object. ठीक है, तो सबसे पहले आप दो, दो चीज़ें समझ लीजिए, subject और object क्या होता है। जो बात को कहता है वो होता है subject, और जो बात को सुनता है या रिसीव करता है उस बात को, वो होता है object. अब इन दोनों के बीच में एक चीज़ बचती है, क्या? कि वो जो बात कही गई है वो क्या सेंटेंस था कि तुम कहाँ गए थे। ठीक है, ये जो बात कही गई है ना, subject ने object को, यानी ए ने बी से जो बात कही है, वो जो स्टेटमेंट है, ठीक है, वो जो स्टेटमेंट है उसी को हम कहते हैं क्या, predicate. Predicate का मतलब ही होता है से, से कहना या बताना।
इससे सिंपल एग्जांपल और कोई नहीं हो सकता है, ठीक है। अब हम चलते हैं टेक्निकल चीज़ों की तरफ जो हमने यहाँ पर लिखी हुई है। यहाँ पर क्या लिखा है, we know that a sentence is a group of words, ठीक है। हमने आपको पिछले लेक्चर में पढ़ा दिया है कि सेंटेंस क्या होता है। सेंटेंस एक ग्रुप ऑफ वर्ड्स होता है और उसका एक makes, it makes complete sense, उसका एक कंप्लीट सेंस होता है। ऐसा ग्रुप ऑफ वर्ड्स जिसका कंप्लीट सेंस होता है। Example, Suhana is a good student, ये एक कंप्लीट सेंट-, कंप्लीट सेंटेंस है, इसका एक पर्टिकुलर मीनिंग निकलता है। नेक्स्ट है, a sentence can be divided into two parts. Sentence को हम दो भागों में बांट सकते हैं, ठीक है। जो हमारा आज का हेडिंग है वही सेंटेंस को हम दो भागों में बांट सकते हैं। एक तो subject यानी जो बात को कहता है वो, और जो बात कही गई है वो, ठीक है। जैसे यहाँ पर Suhana is a good student, तो एक तो हम इसको डिवाइड कर सकते हैं, सुहाना अलग कर, कर दीजिए और इज़ अ गुड स्टूडेंट अलग कर दीजिए। इससे क्या समझ आता है? इससे ये समझ आता है कि जो सुहाना है, सुहाना के बारे में कोई बात कही गई है, ठीक है। तो जो सुहाना है यानी जिसके बारे में बात कही गई है वो तो हो गया हमारा subject, और सुहाना के बारे में जो बात कही गई है, क्या बात कही गई है कि वो अच्छी स्टूडेंट है, ठीक है। तो जिसके बारे में बात कही गई है वो तो हो गया हमारा subject, और रेस्ट ऑफ द सेंटेंस क्या बचता है उसके बाद, तो वही बचता है कि क्या बात कही गई थी सुहाना के बारे में। तो जो बचता है सेंटेंस के अंदर उसी को हम कहते हैं predicate, उसी को हम कहेंगे क्या, predicate. चलिए आगे कुछ और एग्जाम्पल्स की मदद से भी हम लोग समझेंगे। जैसे ये कौन है, मैं हूँ, नहीं ये आप हो, नहीं ये कोई भी नहीं है, ये एक सेंटेंस है, ठीक है। प्रिज्यूम कीजिए इसको, आप मान लीजिए कि ये सेंटेंस है। ये क्या कहता है, ये कहेगा मैं सेंटेंस, मैं एक सेंटेंस हूँ, ठीक है। और ये कहेगा कि मेरे दो भाग होते हैं, I have two parts, I have two parts, क्या, एक subject और एक predicate. किस प्रकार से, जैसे अभी मैंने आपको बताया था कि he is a good student, ये आप एक सेंटेंस मान लीजिए। यहाँ पर देखिए मैंने आपको बताया कि subject क्या होता है। subject वो होता है जिसके बारे में जिक्र हुआ है या जिसके बारे में बात को कहा गया है। किसके बारे में कहा गया है, ही। ये तो हो गया हमारा subject, ठीक है। ही क्या है, ही एक प्रोनाउन है, ही एक प्रोनाउन है, और प्रोनाउन भी तो क्या होता है, नाउन की जगह पर यूज़ होता है। और नाउन क्या होता है, नाउन क्या होता है, नेम, ठीक है, नेम होता है। नाउन वाला जब हम पढ़ाएंगे आपको उसको बहुत अच्छे से एक्सप्लेन करेंगे कि नाउन क्या होता है, प्रोनाउन क्या होता है, ये सब चीज़ें आगे आपको बताएंगे। तो फिलहाल आप ये समझ लीजिए कि ही क्या है, एक subject है। क्यों? क्योंकि ही यानी उसके बारे में बात कही गई है कि वो एक अच्छा स्टूडेंट है। उसके बाद, उसके बाद जो स्टेटमेंट बचता है अच्छा स्टूडेंट, वो क्या हो गया, predicate.
दोस्तों, ये जो सिंपल एग्जांपल है ना, इससे कोई सिंपल एग्जांपल नहीं हो सकता है जिसके मदद से मैं आपको समझा सकूं कि subject क्या होता है और predicate क्या होता है। मुझे उम्मीद है कि subject और predicate दोनों आपको समझ में आ गए होंगे अच्छे से। अब यहाँ पर कुछ और एक्सप्लेनेशन दी गई है, क्या देख लीजिए कि Suhana, Suhana is the subject. Suhana subject है क्योंकि हमने अभी आपको बताया कि Suhana is a good student, ठीक है। बिकॉज क्योंकि the sentence is about Suhana, Suhana के बारे में था sentence. The words is good student, और ये जो बचा हुआ पोर्शन था इज गुड स्टूडेंट, ये क्या है, इज द predicate, ये predicate है बिकॉज क्योंकि this part tells us something about the subject Suhana, क्योंकि ये जो पार्ट है ना इज गुड स्टूडेंट, ये हमें कुछ बातें बताता है किसके बारे में, subject के बारे में, यानी सुहाना के बारे में। नेक्स्ट इसने क्या लिखा है कि the part of a sentence which tells us what the sentence is about is the subject, ठीक है। यानी सेंटेंस के अंदर वो हिस्सा जो हमें ये बताता है कि subject यानी किसके बारे में, ठीक है। सेंटेंस के अंदर वो हिस्सा जो हमें बताता है कि ये किसके बारे में है सेंटेंस, ठीक है, तो वो तो हो जाएगा क्या subject. और सेंटेंस के अंदर वो हिस्सा जो हमें ये बताता है कि subject ने क्या कहा है, subject ने क्या बात कही है, क्या बोला है, वो पोर्शन हमारा हो जाएगा predicate. कुछ और सेंटेंसेस के मदद से हम लोग समझ लेते हैं, जैसे बर्ड्स फ्लाई, ठीक है, बर्ड्स फ्लाई, तो बर्ड्स क्या हो गया यहाँ पर, subject हो गया, क्योंकि यही तो काम कर रहा है, इसी के तो बारे में बात हो रही है कि फ्लाई कौन कर रहा है ये, तो फ्लाई क्या हो गया यहाँ पर, predicate हो गया। नेक्स्ट सेंटेंस क्या है, द बर्ड्स फ्लीव अवे, ठीक है, द बर्ड्स यानी चिड़िया, फ्लीव अवे उड़ गई, दूर उड़ गई, ठीक है। तो द बर्ड्स किसके बारे में बात हो रही है, बर्ड्स के बारे में बात हो रही है, तो ये क्या हो गया subject, और रेस्ट ऑफ द सेंटेंस जो बचा है हमारा वो क्या हो गया predicate. नेक्स्ट है the two babies, the two babies were feeling scared, ठीक है, वर थी यानी टू बेबीज दो बच्चे, वर थे, फीलिंग महसूस कर रहे, स्केर्ड डरावना या डर रहे थे, ठीक है। तो यहाँ पर टू बेबीज़ की बात हुई है, ये तो हमारा क्या हो गया subject, ये पोर्शन हो गया subject, और रेस्ट ऑफ द सेंटेंस ये जो बचा है ये हमारा क्या हो गया predicate. नेक्स्ट यहाँ पर क्या लिखा है, the order of the subject and predicate, ठीक है। तो अभी तक जो मैंने आपको बताया वो था subject क्या होता है और predicate क्या होता है, किस प्रकार से आप सेंटेंस के अंदर subject को अलग कर सकते हैं और predicate को अलग कर सकते हैं। अब मैं आपको बताता हूँ कि subject, कोई भी जो सेंटेंस होता है ना उसके अंदर subject हमेशा पहले आता है और ऑब्जेक्ट या predicate हमेशा बाद में आता है, ठीक है। लेकिन कुछ सेंटेंसेज इस प्रकार के भी होते हैं जहाँ पर एम्फसाइज किया गया होता है, जहाँ पर किसी चीज़ के ऊपर एम्फसाइज किया गया होता है, जोर दिया गया होता है, एम्फसाइज मतलब जोर देना, ठीक है। तो ऐसे कुछ सेंटेंसेस जहाँ पर जोर देकर कोई बात कही गई होती है वहाँ पर predicate पहले भी आ सकता है और subject बाद में भी आ सकता है। जैसे example in the jungle lived, ठीक है, इन द जंगल यानी जंगल में लिव्ड रहता था कौन? अ लायन, एक शेर, ठीक है। तो ये शेर को, शेर रहता था ना जंगल में, तो यहाँ पर subject क्या हो गया? शेर हो गया, और जो ये वाला जो पोर्शन है ये क्या हो गया हमारा? predicate हो गया। उसी प्रकार से गो टू स्लीप, ठीक है, गो टू स्लीप, यहाँ पर क्या है देखिए, ये क्या है? इंपेरेटिव सेंटेंस है। यहाँ पर ये क्या है? इंपेरेटिव सेंटेंस है यहाँ पर। लेकिन इंपेरेटिव सेंटेंस के अंदर यहाँ पर जो यू है, यू, यू क्या है? subject है, यू गो टू स्लीप, ठीक है, बट यू क्या है? हिडन है, यू हिडन है, ये हमें दिख नहीं रहा बट ये अंडरस्टूड होता है, ठीक है, ये ऑलरेडी स्टेटेड होता है, अंडरस्टूड होता है कि ये इसी प्रकार से कहा गया होगा कि यू गो टू स्लीप. तो गो टू स्लीप क्या हो गया हमारा? predicate, और यू क्या हो गया हमारा? subject हो गया। Get up from the bed, ठीक है, ये क्या हो रहा है? ये कमांड दी जा रही है, कमांड दी जा रही है। और कल मैंने आपको बताया था कि जहाँ पर कमांड दी जाएगी वहाँ पर इंपेरेटिव सेंटेंस आ जाता है, ठीक है। तो ये भी हमारा क्या हो गया? इंपेरेटिव सेंटेंस के फॉर्म में हमारा subject and predicate हो गया। नेक्स्ट और कुछ सेंटेंसेस की मदद से हम लोग समझ लेते हैं कि subject और predicate क्या होता है। जैसे Sumi came first in the class, कौन? Sumi, Sumi came first in the class, तो सुमी क्या हो गया? subject हो गया, और रेस्ट ऑफ द सेंटेंस क्या हो गया हमारा? predicate हो गया। नेक्स्ट है across the river, across the river is the small village, ठीक है, across the river is the small village. तो देखिए किसके बारे में बात हो रही है? स्मॉल विलेज के बारे में बात हो रही है, ठीक है। तो ये स्मॉल विलेज क्या हो गया हमारा? subject हो गया। देखिए subject चाहे आगे लगाएँ चाहे पीछे लगाएँ, सेंटेंसेस में आगे पीछे हो सकता है, बट अगर आपको एक बार समझ में आ गया है ना सकी subject क्या होता है और predicate क्या होता है, ठीक है, तो आप उसको कहीं भी पहचान सकते हैं। बात किसके बारे में हो रही है? स्मॉल विलेज के बारे में हो रही है, ठीक है, और जो जिसके बारे में बात होती है वो हमारा क्या होता है? subject होता है, ठीक है, और रेस्ट ऑफ द सेंटेंस जो बचा है वो हमारा क्या हो जाएगा? predicate हो जाएगा। उसी प्रकार से Vishal is, Vishal is absent today, कौन एब्सेंट है? विशाल एब्सेंट है, तो विशाल क्या हो गया? subject हो गया, और बाकी जो बचा वो क्या हो गया? predicate हो गया। उसी प्रकार Veena, Veena has gone to school, Veena school जा चुकी है, तो वीना क्या हो गया? subject हो गया, और बाकी जो बचा हुआ है वो predicate हो गया। नेक्स्ट है Suhana is a sweet girl, तो सुहाना हमारा subject हो गया, बचा हुआ predicate हो गया। नेक्स्ट है she wanted to buy the brown teddy bear, ठीक है, she wanted to buy a buy the brown teddy bear, तो शी, शी क्या है? प्रोनाउन है और ये नाउन की जगह पर आया है, तो शी क्या हो गया हमारा? subject हो गया, और बाकी जो बचा हुआ है वो क्या? predicate हो गया, ठीक है। तो इस प्रकार से मैंने आपको समझा दिया कि subject क्या होता है और predicate क्या होता है, बहुत ही शानदार तरीके से, बढ़िया तरीके से। इससे बढ़िया एग्जाम्पल की मदद से मैं आपको और कोई भी नहीं समझा सकता, ठीक है, कोई भी आप वीडियो उठा कर देख लीजिएगा। अब हम बात करते हैं सीक्रेट। क्या सीक्रेट है? कुछ भी नहीं है, ठीक है, सिंपल एक स्टेटमेंट दिया गया, क्या? टू फाइंड द subject. अगर आपको subject को फाइंड करना है ना, subject को ढूंढना है, तो आप सेंटेंस पढ़ते ही आप ये देखिए कि किसके बारे में बात हो रही है, ठीक है, आप ये देखिए कि किसके बारे में बात हो रही है, जिसके बारे में भी बात हो रही होगी वही subject होगा, वही subject होगा और यही सीक्रेट है subject को ढूँढने का, subject को तलाश करने का। तो दोस्तों इस प्रकार से मैंने आपको आज बताया subject और predicate क्या होता है, subject क्या होता है, predicate क्या होता है, ठीक है। तो रेड एंड मार्टिन की किताब से हम लोग grammar पढ़ रहे हैं और ये हमारा था चैप्टर टू। मुझे उम्मीद है कि ये चैप्टर टू आपको बढ़िया से समझ में आ गया होगा। पिछला जो लेक्चर था चैप्टर वन वाला, वो भी आप ज़रूर देख लीजिए, ठीक है। कोई भी लेक्चर मिस मत कीजिए, क्योंकि जब आपकी नींव अच्छी रहेगी ना तो मकान बहुत अच्छा बनेगा। जब आपका फाउंडेशन बढ़िया रहेगा ना तो आपकी प्रिपरेशन और ज़्यादा अच्छी होएगी। मुझे उम्मीद है ये दोनों लेक्चर आपने ज़रूर देख लिया होगा और कंटिन्यू इसी प्रकार से आप मेरे साथ बने रहिए सो that आपकी अंग्रेजी पे मास्टरी हो जाए। आप कोई भी एग्जाम में बैठेंगे ना, ठीक है, तो आप आपके लिए लगेगा कि ये तो मेरा फोर्टे है। इंग्लिश grammar आपका फोर्टे बन जाएगा अगर आप इस किताब के साथ साथ मेरे साथ साथ अगर आप जुड़े रहे, ठीक है। तो मुझे उम्मीद है कि लेक्चर आपको ज़रूर पसंद आया होगा। लेक्चर देखने के लिए धन्यवाद। जय हिंद।